उस बच्चे ने एक अंड़ा चुरा लिया ध्यान देना और जब चुराया तो माराज लेकर के घर आया माने देखा तो मा से कहा देखो मा हमें एक काम करके आए हैं महाराज इसको बनाते हैं आज़ इसको बनाएंगे अब लड़का सोच नहीं लगा ऐसा लगता है यह बड़ा कोई अच्छा काम है उस दिन तुब बनाया धीरे धीरे घर में चौरी करने लगा अब किसी के घर जाता कई कुछ ले आता कई कुछ ले आता माराज इशी प्रकार से चोरी करता रहा शमे बेतीत होता रहा बच्चा जवान होने लगा धीरे धीरे आदत पढ़ने लगी बेटा बड़ा हुआ आदत पढ़ गई चोरी की माराज बहुत बड़ा डखेत बन गया बहुत बड़ा डखेत बन गया अब जब डगेत बना तो माराज गाउं मोल ले वाले सब परेशान सब परेशान क्योंकि जिसके गर में चोरी हो जाएगी वो कौन खुश रहेगा सब परेशान हो गएगा एक दिन पुलिश को बुला लिया गाउंवालों ने और उस लडगे को पकड़वा दिया और माराज इते परेशान है ते सब बोले देखो ये जिन्दा नहीं आना चाहिए उदर से सबी के घरवरवाद कर रहा है ये जिन्दा नहीं आना चाहिए माराज उसको सजा सुनाई गई सजा में बोली गई फांसी सजा में फांसी और जब कोई फांसी हो या कोई तो उस बच्चे से पूछा कि तुमारी अंति मिच्चा क्या है लड़के ने जवाब दे अमा को देखना जाते हैं बस अमा बुलवाई गई मा ने अपने बेटे को जब फांसी पे लटकते हुए देखा रोने लगी अरे बेटा ये कैशे हो गया ये क्या हुआ माराज बच्चे ने आगे बढ़के गाल पे तमाचा मारा रे मा जिस दिन मैंने अंडा चुराया था ना अगर उस दिन तुमना कर देती तो आज मेरे गले में फांसी का फंदा नहीं होता बाहराज याद रखना कोई भी बच्चा हो छोटे से गालियां देता है बड़ी अच्छी लगती है बच्चा है भी बड़ा हो करके माता पिता को गालियां देता बहुत बुरा लगता है ऐसा कुछ नहीं है छोटे से ही शुधारो जो पेड़ को छोटे से ही उसको शाफ करोगे तब ही वो सीधा जाएगा नहीं तो टेना हो जाएगा याद रखना कनईया बेए शर्प्रतम अपने घर से ही चोरी करना सीखे बहराज आदत बन गई एक दिन की बात है श्याम शुंदर ने गौल वालों को पाश में बुलाया और जवाब दिया है गौलों से देखो आज चोरी करने चलेंगे वो भी शीला भावी के घर में शीला नाइम की गुजरिया थी उसके बहराज आज उसी समय गौलों को साथ में लिया भगवान करहिया चल देते हैं युक्ननिक सयानी जब भये प्रेश्न और वलिराम तो माधन लीला बनी पहलो उनको कम गौलों को शाथ में लिया चल देते हैं किसंग गौलाली ने क्रेश्न हस चल दीने पकड़ी है आगे की राह सबने छोरे की तर सलाह संग गौलाली ने क्रेश्न रस चल दीने पकड़ी है आगे की राह भगवान गनहिया ग्वाल वालों को शाथ में लेकर के चले हैं रास्ते रास्ते जा रहे हैं माराज आज शुशमें जाकर के पहुचे गुजरिया के महल में यानि शीला के घर में देखा घर में तो नहीं है लेकिन जिसमें मखण रखा है वो मटकी बड़ी उसे है अब क्या हो कैसे इस मटकी को उतारा जाए बाराज आज उसी समें दामा बड़ा सतुर बताया गया दामा ने जवाब दिया कनहिया कैसे चोरी करियो श्यां और मटकी क्या उपर धनी गई ने बढ़या आरे उपर धरी गई है गवाई नी चाला की करी गई है कैसे चोरी करियो श्यां और मटकी क्या उपर धरी गई है और यिद कैसे मांखन खाओ के श्यां और मटकी करियो श्यां और मटकी क्या उपर धरी गई है जुद भी गई रही कां सोच मजू भईया और बलड़ां आरे कहे मल सुखा श्यां मिशे अब चाला की करी गई है कैसे चोरी करियो श्यां